हरि हरि ओम। इल्म ज्योतिष Lal kitaab में दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत। पंडित रूपचंद जोशी जी ने सन उन्नीस सौ बावन Lal kitaab ग्रंथ की रचना की। आज उन्हीं ही की कलम से लिखे हुए राहु खाना नंबर दो में क्या कहती है पंडित जी की कलम, हम उस पर थोड़ा विस्तार से चर्चा करेंगे कि आपकी कुंडली में यदि राहु खाना नंबर दो में बैठा है तो क्या कहता है। हमने सन उन्नीस सौ बावन और सन उन्नीस सौ इकतालीस, सन उन्नीस सौ बयालीस पंडित रूपचंद जोशी जी के ये ग्रंथ हैं। वैसे तो पांच ग्रंथ हैं Lal kitaab के, जो इल्म सामुद्रिक की Lal kitaab के द्वारा बनाए गए हैं, यानी कि उसमें आपकी रेखाओं का ज्ञान है, उसके आधार पर कुंडली को बनाना सिखाया गया है, जो असली Lal kitaab है। तो आज हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों, राहु आपकी कुंडली में खाना नंबर दो में बैठा है तो पंडित जी की कलम क्या कहती है। तो हमने कुछ आपके लिए अपनी डायरी में नोट्स तैयार किए हुए हैं, हम उस पर छोटे-छोटे पॉइंटों पर विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं। तो सन उन्नीस सौ इकतालीस में पंडित रूपचंद जोशी जी ने कहा है, एक तो Lal kitaab में हम राहु को धुआं भी मानते हैं और एक हाथी का रूप भी बताया गया है इसको। जब भी राहु खराब होता है तो यहां पर आपने देखा होगा कि हाथी के पांव की मिट्टी से उपाय किया जाता है। सरसों जो दाना होता है वो भी राहु की आसिया है, इसको पूजा पाठ में हवनों में डाला जाता है। और जो कच्चा धुआं होता है जो आंखों में जलन कर देता है और जिसमें जीना मुश्किल हो जाता है, हम बैठ नहीं पाते हैं, सांस ढंग से नहीं ले पाते हैं। जैसे अंगीठी में जब हम कोयले या लकड़ी जलाते हैं, थोड़ी देर के लिए जो धुआं निकलता है जो आंखों को जलन कर देता है, वो धुआं भी राहु का है। और राहु जब भी कुंडली में खाना नंबर दो में बैठता तो शुक्र के बरखिलाफ हो जाता है। शुक्र यानी कि आपकी पत्नी और अपने ससुराल का भाव और आपका पैसा उसके बरखिलाफ चलेगा। तो यहां पर उपाय जो है चांदी की गोली से किया जाता है, जो पंडित जी ने कहा है। तो यहां पंडित जी लिखते हैं सन उन्नीस सौ इकतालीस में राहु केतु, केतु हमेशा उसके सामने वाले हाउस में रहता है, इस समय आठवें घर में होगा। राहु केतु दूजे आठवें, यानी कि दूसरे में और आठवें में बैठे हुए हैं, या आठवें दूजे, राहु अब आठवें चला गया, केतु दूजे हो गया। घूमती ग्रह चाल है, रंग बिरंगी झलक हो जाएगी, घूमती ग्रह चाल होगी और रंग बिरंगी इसके जीवन में झलक होगी। सोना मिट्टी, सोना जो है मिट्टी होने लगेगा अगर जो ये मंदा हुआ, और जो गरीब इंसान पैदा हुआ, गरीबी में पैदा हुआ, वो मिट्टी के कारोबार से सोना बनाने लगेगा, यानी कि पैसे, पैसा बनाने लगेगा, राजा हो जाएगा, सोना खरीदता होगा। और जिसके घर में पहले ही धन दौलत हो है तो बिकनी शुरू हो जाएगी, सोना मिट्टी के भाव बिकने लगेगा। तो इसकी जो है राहु केतु दूजे आठवें, आठवें दूजे घूमती ग्रह चाल है, रंग बिरंगी झलक देना इस राहु का यहाँ काम है। इंसान के जीवन में आपने झूला देखा ना, कभी ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, ऊपर जाता है नीचे जाता है। इस प्रकार ही राहु आपके जीवन में झलक देता है, दो रंगी झलक, ऊपर नीचे, नीचे ऊपर, दो प्रकार की झलक आपके जीवन में दे जाता है। कभी तो आप बहुत ऊंचाइयों पर चले जाएंगे, कभी नीचाई पर आ जाएंगे। झूलता पंगुड़ा किस्मत, ठहरता वो है नहीं। जिस प्रकार झूले का पंगुड़ा होता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इस प्रकार आपकी जीवन है वो ठहरता ही नहीं है। कभी तो क्या हो कि आप राजा हो गए, थोड़े दिन ठहर जाओ, नहीं, फिर उसके बाद ऊपर फिर नीचे, ऊपर नीचे। रोके गर तो चंद्र रोके, रुकता वो है नहीं। आपकी कुंडली में यदि चंद्रमा अच्छी स्थिति का है या चंद्रमा के आप उपाय करें तो वो किस्मत का जो उतार चढ़ाव है वो रुकेगा। रोके गर तो चंद्र रोके, रुकता वो है नहीं। राजा हुक्मरान होवे पर न मंदी गुजरान होवे। अगर वो अच्छा हुआ राहु तो राजा के समान होगा, चाहे वो जंगलों में भी रहता होगा तो वहां भी राजा बन के रहेगा, मंदी गुजरान नहीं होगी, अच्छा खाता पीता होगा, उसके पास हाथी पालने की ताकत होगी, गाड़ी होगी, बंगला होगा, सब कुछ होगा। उम्र लंबी जरूर होगी, उम्र लंबी का जरूर उसका साथ होगा, मगर धर्म मंदिर का भी, अगर धर्म मंदिर का भी साथ है उसके पास, मतलब किसी धार्मिक चीजों से भी जुड़ा हुआ है वो, और बृहस्पति भी अच्छा कर रखा है, तो हाथियों को खुराक देने की हिम्मत का मालिक है। हाथियों को खुराक देना इतना आसान नहीं है कि वो हाथी कोई पाल के तो दिखा दे, मगर राहु दो वाला उसके पास हिम्मत है, मंदी गुजरान नहीं है, हाथी पाल लेगा। तो पंडित जी कह रहे हैं खुराक देने की हिम्मत वह और किस्मत का उसके साथ है, मगर फिर भी उसका जो खर्चा है, पैसा नहीं रुकता है उसका, उसका खर्चा कबीलदार यानी कि अपने समाज को पालना, अपने घर को पालने में खर्च हो जाता है और बाद में सिफर हो जाता है, फिर कमाता है फिर कम हो जाता है। 25 साल की उम्र में ज्यादातर इनके जीवन में उतार चढ़ाव देखे जाते हैं। या तो पहले मंदा होगा तो अच्छा हो जाएगा और अच्छा हुआ तो फिर मंदा हो सकता है। ये कुंडली डिपेंड करेगी उसका नेचर कैसा है, शनि कैसा है कुंडली में। अब पंडित जी कह रहे हैं कि ये तो 41 और 42 के हिसाब से मैंने बताया, तो थोड़ा सा इसको 52 के हिसाब से भी समझ लेना चाहिए। गुरु के अधीन राजा, गुरु के अधीन है ये, राजा के समान है, और लेख जो इसका पंगुड़ा है यानी कि झूले के समान है। आयु गुजरी मंदिर मुफ्त माल खाते, मिले दिल कहाँ फिर जो खैरात बांटे। सारी आयु, कई बार बहुत से ऐसे होते हैं जिनके राहु है, सारा जीवन उनका मंदिरों में, भंडारों में, दूसरों का मुफ्त माल खाते खाते बीत रही है। तो दिल कहाँ है उनके पास जो खैरात, यानी कि दूसरों को भी पैसा बांट दे, उनको तो खुद की आदत पड़ी हुई है। तो पंडित जी कहते हैं आयु गुजरी मंदिर मुफ्त माल खाते, मिले दिल कहाँ फिर जो खैरात बांटे। लेख पंगुड़ा दो आठ घूमे, मिट्टी सोना मिलती हो। यानी कि जैसा इकतालीस में मैंने बताया था, जो उसका लेख लेख जो किस्मत है ना, किस्मत जो उसकी लिखी है प्रारब्ध के कर्मों के कारण, वो पंघुड़े यानी कि झूले के समान लिखी गई। आठ दूजे में घूम रही है, मिट्टी सोना सोना मिट्टी, मिट्टी से सोना हो रहा है, सोने से मिट्टी हो रहा है। भूचाल माया जर चंद्र रोके, राजा सखी वह होता है। यानी कि जीवन में अगर जो भूचाल चल रहा है, रुपए पैसे का भूचाल चल रहा है, उसके जीवन में भागा दौड़ी ज्यादा लग रही है, तो चंद्र रोकेगा। चंद्र की स्थिति कुंडली में बताएगी कि किस प्रकार की उसका जीवन चलेगा। आयु गुजरी गुजरान हो उम्दा, आयु लंबी है, गुजरान भी उम्दा है, जंगलवासी हो मगर राजा के समान है, वो राजा के समान भी हो सकता है। अब देखना, अच्छी कंडीशन आ रही तो राहु अच्छा मानेंगे, मंदी आ रही तो, तो मंदा मानेंगे। बचत सिफत हो, बचत सिफत है, मतलब इतना सब कुछ होने के बाद बचत सिफत यानी कि जीरो है, कम है, बचत है ही नहीं, ना के बराबर है, चाहे कमाई ग्यारह गुना उम्दा हो। लेख झलक दो रंगी, लेख जो है झलक दो रंगी ही दिखलाएगा। लेख दुहा जब शनि हो मंदा, मदद चंदर गुरु करता है। जो लेख है किस्मत का, इंसान का जीवन कई जन्मों में होता है। शनि न्यायाधीश है, उसके जन्मों का लेख लिखते हैं, उस प्रकार उसका जीवन होता है। बुध कलम बन के होती है साथ में, और गुरु की आज्ञा लेके शनिदेव उसका लेख लिखते हैं। लेख धुआं हो रहा है, यानी कि बहुत मंदी हालात का हो रहा है, तो शनि कुंडली में मंदा बैठा है। अब थोड़ा सा अच्छा होने का कुछ अवसर भी आ जाए तो गुरु और चंद्र पर डिपेंड करेगा। गुरु और चंद्र कुंडली में अच्छे हुए तो उसके लेख में थोड़ी सी चमक आ सकती है, थोड़ा सा अच्छा हो सकता है। अब पंडित जी कह रहे हैं आखिर में, शनि केतु बुध फौरन उम्दा, मंगल शुक्र भर घर भरता है। शनि केतु बुध अगर जो कुंडली में अच्छे हैं, केतु उसका चाल चलन, दूसरों को लूटना खसोटना राहु केतु का काम है, पाप का काम है, और बुध उसकी किस्मत लिखी जाती है, बुद्धि है। अगर जो शनि केतु बुध अच्छे हैं तो मंगल भी अच्छा होगा, भाईचारा भी अच्छा होगा, उसके भंडारे चलेंगे और शुक्र स्त्री पक्ष भी उसका अच्छा होगा, सब कुछ अच्छे हो जाएंगे। धर्म मंदिर का पापी दुनिया कब्र बैठा खुद तरसता हो। अगर जो किसी धर्म मंदिर में भी बैठकर उसके जीवन में, उसके मन में पाप करने की नियत बनी रहती है, वो वहां पर भी हेराफेरी की सोचता रहता है और उस पर कहीं ना कहीं चोरी के इल्जाम लग जाया करते हैं, तो सारी उम्र मरने तक वो खुद तरसता रहेगा, क्योंकि इसकी नियत, राहु की नियत थोड़ी सी चोरी की तो होती, तो इस पर आरोप लग जाते हैं। इसलिए कहा जाता है कि धर्म मंदिर में जब मंदा हो तो कम जाया कर, वरना जीवन में चोरी या किसी चीज की घटना हो जाएगी और तेरे पे आरोप लग जाएंगे। जालिम जमाना बेशक कितना कैद ना राजा होता हो, जमाना कितना भी जालिम हो जाए, कितना भी बेरहम हो जाए, उस पर कितने भी आरोप लग जाए, मगर गुरु के पास बैठा हुआ राहु इतनी मदद तो जीवन में कर देता है कि सारे ग्रह, सारे मित्र, शनि, राहु, केतु, गुरु गुरु सब मंदे हो गए, मगर आखिर में राहु ही मदद करता है। राजा की कैद नहीं होती उसको, चाहे वो फरार हो करके दूसरे देश चला जाए, परदेश चला जाए, मगर उसको कैद नहीं होगी। कैद ना राजा होता हो। गुरु हालात पर माया चलती, धुआं निशानी देता। अगर जो कुंडली में गुरु अच्छा है तो अच्छा है, वरना धुएं की निशानी जीवन में जुड़ जाएगी, जीवन में हर तरफ धुआं छा जाएगा, मगर जीवन में बारिश जरूर होगी, पैसे की भी बारिश होगी। राहु दो के वक्त कभी-कभी साल में वो वर्ष पल पे डिपेंड करेगा कि शनि अच्छा हो जाए और बृहस्पति भी उस साल अच्छा हो जाए तो आपके जीवन में उस साल पैसा आएगा, रुपया आएगा और इस प्रकार इसकी हालत चलेगी।
तो उनको काला
काला धन बहुत फलता है, यानी कि कोई ना कोई नंबर दो का काम करते हैं, इनका राहु अच्छा है तो उनको काला धन फलेगा। इनका स्वभाव आजाद स्वभाव होता है, कैदी नहीं होना चाहते। काला धन कहीं से भी कैसे भी कमाना इनकी आदतें होती हैं। चालाकी चुस्ती इतनी होती है, ये चालाक चतुर स्वभाव के होते हैं, शकल से भोले भाले होते हैं और अपनी आंखों से ही दूसरों का काजल तक चुरा ले। ऐसी भोले बनकर बात करेंगे, आंखों में आंखें डालकर, जैसे कि इनसे तो शरीफ आदमी कोई नहीं है, और आपसे चुस्ती चलाकी से पैसे निकलवा लेंगे। ये राहु आजाद स्वभाव का होता है, अच्छे बुरे तरीके से पैसा कमाना जानता है, चाहे इन पर खून के इल्जाम लग जाएं, चोरी के इल्जाम लग जाएं, मगर कैदी नहीं होते हैं। और सपने में भी यदि कैद देख लें तो बड़ा घबरा जाते हैं, बड़े डरते हैं ये, और फिर कुछ ना कुछ तीरंदाजी लगाना शुरू कर देते हैं कि कैसे इनको बचना है। इनके जीवन में अमीरी और गरीबी हमेशा चलती रहती है, एक वक्त नहीं चलता रहता। अमीर गरीब, खास तौर से 25 साल उम्र के बाद इनके जीवन में तब्दीली आ जाती है। उससे पहले पैसे वाले थे तो बाद में हल्के हो जाएंगे, या उससे पहले पैसा कम था तो बाद में अच्छा आना शुरू हो जाएगा। देखो, हाथ फैला करके मांगना यहाँ पर जैसा मैं बता बता रहा हूँ, हाथ फैला करके मांगना, फ्री का खाना, उधार का खाना, अच्छे राहु को या मंदा कर देगा। लंगर आदि खाना, मुफ्त का खाना से इसे परहेज करना चाहिए। घर से भाग जाना, घूम फिर कर काम करना, 25 साल की आयु पर कुछ डाउनफॉल आना, ये अच्छे बुरे राहु की यहाँ निशानी होती है। ऐसा जातक दूसरों से धन निकलवाना बहुत अच्छी तरीके से जानता है। धर्म मंदिर का इसको माल नहीं खाना चाहिए, वहां पर बुरी नियत नहीं करनी चाहिए, यानी कि अगर जो वहां का खजांची बन जाए उस पैसे को व्यापार में ना लगाए, वरना ये राहु मंदा हो जाएगा। इनके घर में अमूमन चोरियां हो जाती हैं, इनके घर में कोई ना कोई चोर होता है। खास तौर से इनको घर में धुआं नहीं करना चाहिए, उत्तर साइड में धुएं से इनको बचना चाहिए। बार बार जेल यात्रा, मानहानि इनके जीवन में यदि जुड़ रही है तो इनको मंदिर में जाकर के, मतलब मंदिर से कम जुड़े रहना चाहिए, वरना इनका राहु और मंदा हो सकता है। हालांकि उपाय तो करने हैं मंदिर जाकर के, मगर उनकी संस्थाओं से जुड़ना तो इनके जीवन में कुछ ना कुछ परेशानियां जुड़ी रहेंगी। जब राहु अशुभ होता है तो शादी के बाद ससुराल में ससुर को दिक्कत देखी जाएगी, वहां पर कुछ ना कुछ परेशानियां हो जाएंगी। आंखों की बीमारी हो सकती है, आंखें कमजोर हो सकती हैं, आंखों पर चश्मा जल्दी चढ़ सकता है, आंखों में जलन रह सकती है। इनको सारा जीवन मांग कर खाने की आदत हो जाएगी, हाथ फैलाकर मांगने की आदत हो जाएगी, उधार इनके जीवन में चढ़ जाएगा। ये राहु मंदे की निशानी है। तो इनको करना क्या है, इनको चांदी की ठोस गोली धारण करनी चाहिए, बृहस्पति का उपाय करता रहना चाहिए, सोना किसी रूप में धारण कर लेना चाहिए, कच्चा धुआं घर में बेफजूल का धुआं ना हो, और वास्तु के अकॉर्डिंग जिसको वास्तु अच्छी तरीके से देखना आता है, Lal kitaab वास्तु, उस हिसाब से इनको रसोई डिसाइड करनी चाहिए, रसोई कहाँ बनी बननी चाहिए। अन्यथा इनके घर में अगर जो गलत रसोई बन गई और गलत स्थान पर पूजा पाठ हो गया तो राहु दो आपके जीवन में बीमारियां, मुकदमेबाजी और आपकी ससुराल से लड़ाई झगड़े, यहाँ तक कि ससुराल तक में परेशानियां दे करके चला जाएगा। तो इन्हें मंदिर में प्रसाद नहीं खाना, लंगर नहीं खाना, मंदिर में दूध का दान करते रहना है, चांदी की ठोस गोली सोने की चैन में धारण कर ली जाए तो इनके जीवन में अच्छा रहता है। तो इस प्रकार पंडित जी की कलम से कुछ बातें मैंने आपके लिए नोट करी थी जो मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। तो लास्ट में फिर वही बात, आयु गुजरी मंदिर मुफ्त माल खाते, मिले दिल कहाँ फिर जो खैरात बांटे। तो मंदिर का मुफ्त माल खाते खाते दिल भी ऐसा हो जाता है, दूसरों को खैरात देना, दूसरों को पैसा देने में वे झिझकते हैं, उनमें दिल नहीं होता। ये राहु दो की तासीर। इल्म ज्योतिष Lal kitaab पंडित जी की कलम से ऐसे ही आप हमारे और भी वीडियो देखें और उनको समझने की कोशिश करें।
समय समय पर हम यहाँ पर कोशिश करते हैं कि आपके लिए वीडियो लाएं। दोस्तों, आप हमारी वीडियो को मित्रों में शेयर करें, वीडियो को थोड़ा आराम आराम से समझें। जैसे हमने कुंडली में राहु दो बोला है, वो चाहे किसी भी राशि का हो, केतु बैठा हो या आठवें में राहु बैठा हो, तो आपके जीवन में इस तरीके की दिक्कतें या परेशानियां, ऐसा जीवन आपका हो सकता है जैसा हमने बताया है। तो ये मिले सामुद्रिक Lal kitaab से थी। ये पंडित रूपचंद जोशी जी ने सन उन्नीस सौ बावन तक कुछ किताबें, पांच एडिशन लिखे थे, जो हालांकि हमारे देश में उस समय हर कोई बुजुर्ग को उर्दू भी आती थी, फारसी उर्दू आती थी, अन्य भाषाएं भी आती थी। तो पंडित जी ने उस समय इसको एक आम बोलचाल की भाषा में लिखी थी, क्योंकि ये किताब पंजाब में लिखी गई थी। उस समय पाकिस्तान के पास, लाहौर के पास जो जगह है, इनका गांव है, वहां पर ये किताब लिखी गई थी। मेरे खुद नाना जी उर्दू जानते थे, क्योंकि मैं अग्रवाल फैमिली से हूँ। और ऐसा नहीं है कि उर्दू यहाँ पर आज़ादी से पहले स्कूलों में पढ़ाई जाती थी, और एक आम बोलचाल भाषा में आज भी शब्द का कचहरियों में उर्दू में इस्तेमाल होता है। इसलिए किताब उर्दू में और फारसी भाषा में कुछ पंजाब की कहावतें इसमें ली गई हैं, लोक कहावतें ली गई हैं। तो इस प्रकार ये किताब लिखी गई। पंडित जी को बहुत ज्ञान था सामुद्रिक हस्तरेखाओं का, फेनोलॉजी का, इंसान के क्याफे का, चेहरे का, मकान का, वास्तु का, उन सब चीजों को एक कुंडली के आधार पर देखने का ढंग Lal kitaab है। दोस्तों, आप हमें कमेंट्स करके जरूर पूछा करें कि आपको क्या जानना है अपनी कुंडली में, कमेंट्स कर सकते हैं। आप हमें व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं। अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करें वीडियो, और वीडियो को जरूर लाइक किया करें। हरि हरि ओम, वंदे मातरम, जय हिंद।